धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। सत्संग जी इंसान चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है जी। सत्संग जी, जैसा आपको पता है कि दिल्ली में कल से 23 December से पिताजी की रिहाई के लिए Sant samaaj द्वारा एक आंदोलन की शुरुआत की गई है, जिसकी शुरुआत के बाद 23 तारीख को 3 बजे Sant samaaj द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी गई, जिसमें मीडिया वालों को उन्होंने सभी जवाब दिए हैं। इसी कॉन्फ्रेंस के दौरान Sant samaaj के पंडित राजेश शर्मा ने एक बड़ी बात का खुलासा किया है सत्संग जी, जिसे सुनकर आपको भी पता चलेगा कि कैसे इस आंदोलन के शुरू होते ही हमारे पूज्य गुरु संत डॉक्टर gurmeet ram Rahim Singh ji InsaN को जैसे झूठे केसों में फंसाया गया है, वैसे ही इस आंदोलन को खराब करने के लिए शुरू से ही साजिशें होनी शुरू हो गई हैं। सत्संग जी, उन्होंने बताया कि इस आंदोलन की शुरुआत में ही दिल्ली पुलिस द्वारा उन्हें एक सूचना दी गई, जिसमें दिल्ली पुलिस ने Sant samaaj को बताया कि उन्हें एक अजनबी व्यक्ति का कॉल रिसीव हुआ है, जिसने कहा है कि 23 तारीख को जो संतों द्वारा आंदोलन चालू किया गया है उसमें डेरा सच्चा सौदा के कुछ आदमी आ रहे हैं जो कि इस आंदोलन को खराब करेंगे, इस आंदोलन में हंगामा करेंगे। इसके बाद Sant samaaj द्वारा इसी बात की असलियत पुलिस को बताई गई कि ऐसा कुछ भी नहीं है, जिसने आपको कॉल किया है वो हमारे आंदोलन का हिस्सा बनकर इसे खराब करना चाहता था, तो हमने उसे निकाल दिया है, जिसके चलते उसने यह चाल चली है। जिसके बाद पता चला है कि यह एक फर्जी कॉल था जो कि आंदोलन को खराब करने के लिए आया था। सत्संग जी, पिताजी को पहले भी कुछ राजनीतिक षड्यंत्र के तहत फंसाया गया है और अब भी जो उनकी सच्चाई दुनिया के सामने लाने की कोशिश कर रहा है उसे भी परेशान किया जा रहा है। अब आपको Sant samaaj द्वारा की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बातें हुई, आपको उनमें से कुछ अहम बातें बताते हैं जी। Sant samaaj के मुख्य संत और माता जी ने बताया है कि हमारे देश की सरकार में कुछ ऐसे सांसद हैं जिन पर बड़े संगीन मामले दर्ज हैं और फिर भी वह हमारी संसद में बैठते हैं, लेकिन हमारे पूज्य गुरु संत डॉक्टर gurmeet ram Rahim Singh ji InsaN, जिन्होंने इतने मानवता भलाई के कार्य कर कर रिकॉर्ड्स बनाए हैं, जिनको एक गुमनाम चिट्ठी के जरिए ही फंसाया गया है और उनको अपना पक्ष रखने का भी मौका नहीं दिया गया। उन्होंने साथ में यह भी कहा है कि हम उनके लिए, उनकी सच्चाई के लिए यह आंदोलन कर रहे हैं, अगर हमारी बात नहीं मानी गई तो हम इस आंदोलन को आगे भी बढ़ाएंगे और अपना हक लेंगे। उन्होंने यह भी कहा है कि अगर पूज्य गुरुजी झूठे हैं तो उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन पहले उनके गुनाह को साबित करके दुनिया के सामने दिखाया जाए, फिर ही सज़ा दी जाए, वरना ऐसी गुमनाम चिट्ठी तो कोई भी लिख सकता है, उनको अपना पक्ष रखने का मौका दिया जाए। तो सत्संग जी, फिलहाल यही अपडेट आ रही थी Jan Adhikar Morcha को लेकर। अगर कोई भी इससे संबंधित वीडियो या ऑडियो आती है सत्संग जी, इससे संबंधित कोई भी अपडेट आती है तो हम आपसे जरूर साझा करेंगे। उसके लिए आप हमारे चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें और सारी संगत के साथ इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें। अगर आपको जो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक भी जरूर करना। धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।